सोफा बनाने वाला इक गाव में चमनलाल और भाग्यश्री नाम के दमपत्ती रहते थे चमनलाल हीरों का व्यापारी था चमनलाल हमेशा हसी मजा करता रहता था भगवान हर जगा नहीं रह सकता इसलिए उनके स्थान पर मा को बनाया है फिर शैतान को किसने बनाया? शैतान हर जगा नहीं रह सकता इसलिए उसके रूप में पत्नी को बनाया है सुनते हो आपको पता है स्वर्ग में पती के पास में पत्निया नहीं रहती क्यों? पती के पास पत्नी रहे तो वो स्वर्ग कैसे होता है? अब ठीक है, मुझे मजबूर मत करो, वरना मेरे अंदर का शैतान जाग जाएगा बिल्ली को बाहर निकालने से क्या होगा? ठीक है, अपना सोफा बहुती खराब हो गया है, मैं सोफा बनाने वाले को फोन करता हूँ हलो? हलो? सोफा बनाने वाले बात कर रहे हो क्या? हाँ, कुछ नहीं, हमारा सोफा खराब हो गया है, आप एक बार आकर हमारा सोफा बनातेंगे ठीक है भाई साहब, अभी आता हूँ अरे, सोफा बनाने वाले, आ गए क्या आप? आपका नाम क्या है? मेरा नाम सोफी है साहब ठीक है ठीक है सोफ़ा अच्छे से देख लो और बताओ कि उसको बनाने के लिए कितना पैसा लगेगा तुम वैसे कमाते कितना हो पचहास हजार साहब कितने महीने में वो काम को देख कर रहता है साहब ठीक है साहब मैं इस सोफ़े को मेरी दुकान पर लेकर जाता हूं और बना कर वापस लेकर आऊंगा साहब ठीक है ठीक है सभाल कर लेकर जाना और ठीक करने के बाद मुझे फॉन करना ठीक है एक काम करना सोफे को भी वापस वर्टसब पर भेज देना तुम्हारे पास वर्टसब भी है अच्चे से बना कर घर वापस लेकर आओ नहीं तो तुमको एक रुपया भी नहीं दूँगा ठीक है सहब जा रहा हूं एक दिन घर में एक हीरा नहीं दिख रहा था उसके लिए चमनलाल सारे घर में तलाशी करता है फिर भी उसे हीरा कहीं नहीं मिलता वो अपनी पत्नी से पूछता है वो भी कहती है मुझे नहीं पता ये जवाब सुनते ही वो सोचने लगता है अगले दिन सोफा बनाने वाला सोफे को बिल्कुल नए तरहे का बना कर घर लाता है ये देखकर चमनलाल कहता है अरे वाह मैं तो तुम्हारे बारे में कुछ और ही सोच रहा था लेकिन तुम तो बहुत अच्छा सोफा बना कर लाए हो कितने रुपए हुए इसके? दो हजार सहब क्या? छोट ऐसे काम के लिए दो हजार रुपए मांग रहे हो तुमको बहुत लालचा गया है दो सो रुपए दूँगा, चुप चाप ले लो सहब, मैं किसी के पास भी बिकार के पैसे नहीं लेता हूँ मैं जितनी मेहनत करता हूँ उसी के हिसाब से ही पैसे मांगता हूँ क्या बात है? बहुत बाते सुना रहे हो ये दो सो रुपए लेकर जिस रास्ते से आए हो उसी रास्ते से वापस चले जाओ नहीं तो पुलिस को बलालूगा भी इतनी सी बात के लिए पुलिस की क्या जरूरत है साहब आप जैसे लोग बोलते हो हमारे जैसे लोग सिर्फ सुनते हैं चलने दो साहब मैं गरीब मेहनत करने वाला हूं मैं क्या कर सकता हूं आप बड़े लोग हो जो चाहे वही कर सकते हो ये 200 रुपए भी आप ही रख लो मैं चला जाता हूँ अच्छा अच्छा ऐसा क्या जाना चाहते हो तो चले जाओ दूसरों को भी मैं इतना ही देता हूँ तुम्हें जरूरत हो तो ले लो नहीं तो चले जाओ यहां से ठीक है साब मैं तो जा रहा हूँ लेकिन आपके सोफे में मुझे ये हीरा मिला था ये आप अपना रख लीजिए मेरे सोफे में ये हीरा मिला इस हीरे के लिए तो मैं पूरे घर में तलाशी कर रहा था फिर भी मुझे मिल नहीं रहा था इसे तुमने संभाल कर रखा और लाकर मुझे दे दिया बहुत बहुत धन्यावाद भाई तुम्हारी अच्छाई को मैं समझ नहीं सका और तुम्हें बुरा भला कहा उसके लिए मुझे माफ कर दो तुमने दो हजार उपए मांगे थे ना ये लो ये लो दो हजार उपए रख लो आज के बाद मैं मेहनत करने वाले और अच्छे लोगों को भी कुछ नहीं कहूंगा मुझे में बुद्धी आ गई है आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए और यदि आप ऐसी ही और भी कहानिया सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले एक गाउ में कैलाश नाम का आदमी फूड ट्रक चलाता था वो अपने आपको बहुत चालाग समझता था सावसफाई का बिल्कुल भी खयाल नहीं रखता था एक दिन कबीर नाम का आदमी ट्रक के पास आता है ये भाई एक चाहे देना गर्मा गर्म होनी चाहिए ये लीजिये चाहे क्यों भाई इसमें तो मक्खी पड़ी है आपके दी हुए पैसों से मक्खी नहीं तो क्या हाथ ही पड़ेगा ये कहते हुए कैलाश पास ही के टेबल पर बैठे जगदीश के पास जाता है एक प्लेट इडली लाओ कैलाश इडली लाकर देता है क्यों भाई इडली इतनी चोटी क्यों है अरे भाई इडली छोटी नहीं है प्लेट बड़ी हो गई है इतने में कबीर वہाँ आता है क्या भाई गर्मा गरम क्या है ले कर आओ ये सुनकर कैलाश चुलहे में जल रहा गर्मा गरम कोईला लाकर उसके सामने रखता है ये क्या भाई गर्मा गर्म खाने के लिए लाने को कहा था तुम ये अंगार क्यूं ले आए हो आपने ये अंगार ही तो पूछा था अरे बाप रे तुम तो कुछ टेड़े लगते हो ठीक है एक काम करो एक प्लेट दोसा लाओ प्याज को अच्छे से बारी काट कर हरी मिर्च और घी डाल कर लाना दोसा एकदम से सोने के रंग में चमकना चाहिए ये सुनकर कैलाश वहां से दोसा कहकर चिलाता है दोसा अरे वो जो मैंने कहा था क्या वो सब बेकार है वो भी तो बोलो न इतने में वहां साबिर नाम का आदमी आता है अरे भाई कैलाश जो कल मैंने यहां से उपमा खाया था बहुत मज़ेदार था एक काम करो एक उपमा और लेकर आओ जी ठीक है लाता हूँ कैलाश उपमा लाकर देता है ये क्या ये तो कलका लगता है हाँ आपने ही तो पूछा था इसलिए मैं कलका उपमा ले आया इतने में फूड इंस्पेक्टर वहां आता है आयां फूड इंस्पेक्टर तुम्हारे ट्रक का फूड टेस्ट करना है अच्छा तो फिर ये सब कौन है मेरे पास आए दिन तीन चार फूड इंस्पेक्टर आते रहते हैं और वहां सब बरतर माज रहे हैं उस फूड इंस्पेक्टर को बहुत गुस्सा आता है मुझे एक प्लेट इडली चपाती और बिर्यानी पासल करो इन सब का क्या करोगे कहीं जाकर बेचोगे क्या इन सब को लैब में ले जाकर टेस्ट करना है अरे ये एक निया बहाना है मैं एक रुपए का भी डिसकाउंट नहीं दूँगा डिसकाउंट कौन देगा ये पता चल जाएगा पहले तुम ये सब पासल करो ये ले जिए फूड इंस्पेक्टर को पारसल देता है कॉंस्टेबल इस ट्रक को सीज करो ये सब बासी खाना बेच रहा है ये सुनकर कॉंस्टेबल ट्रक को सीज कर देता है तो दोस्तों इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें अपने काम के साथ कभी भी बेमानी नहीं करनी चाहिए और ग्रहकों को सही दाम में सही चीज ही देनी चाहिए आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट बोक्स में जरूर बताएं और यदि आप ऐसी ही और भी कहानियां सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, शुक्रिया एक दिन रामलाल के घर में गैस खत्म हो जाती है, तो उसने गैस एजनसी को फोन किया हलो हलो गैस सिलेंडर वाला, गैस सिलेंडर वाला हाँ हाँ मालूम है हमारे घर में गैस खत्म हो गया है जल्दी हमारे घर में गैस लेकर आओ ओके सर आपके घर का पता बताईए मैं आपके घर को गैस सिलेंडर लेकर आता हूँ रामलाल रामू को अपना पता बताता है रामू पता लिख लेता है हलो गैस सिलेंडर वाला तुम हमारे घर गैस सिलेंडर जरूर लेकर आना मैंने तुम्हारा कॉल रिकॉर्ड किया है ओके सर मैं गैस जरूर लेकर रहा हूँगा अब आप फॉन रख दीजिए रामू मन ही मन सोचता है ये पांगल है या स्क्रू लूस मुझे बता रहा है कि मैंने तुम्हारा कॉल रिकॉर्ड किया है हलो सर रामलाल जी गैस सिलेंडर लेके आया हूँ नीचे फ्लोर में हूँ लिफ्ट काम नहीं कर रहा है आपका फॉर्ट फ्लोर है है ना सर लिफ्ट काम नहीं कर रहा है तो मैं क्या करूँ, किसी ना किसी तरह उपर लाओ, तुम ही ने तो कहा था कि एड्रेस बताओ, सिलेंडर लाओंगा, इसलिए मैंने तुम्हारा कॉल रिकॉर्ड किया, अरे बाप रेम मर गया, इसने तो मुझे फसा दिया, जाना तो पढ़ेंगा। ये कहकर रामू धीरे से सिलेंडर अपने कंथे पर रखकर सीडियों से फोर्थ फ्लोर पहुँचता है, रामू ने दर्वाजा खट-खटाया, रामलाल दर्वाजा खोलता है, रामू सिलेंडर ले जाकर किचन में रखता है, और बहार आकर पैसों का इंतजार करता है, रामू अरे-ओ गैस वाले, तुम्हारा नाम क्या है? हमारे सिलेंडर की लागत थोड़ी ज़ादा है, तो हमें महीने में दो-तिन सिलेंडर चाही होते हैं, तुम क्या ब्लैक मारकिट से दो और सिलेंडर दिलवा सकते हो क्या? सर मुझे एक संदे है, क्या आप होड़ चलाते हो, आप दोनों को इतने सिलेंडर क्यों चाहिए तुमसे मतलब गय सिलेंडर वाले हो, सिलेंडर दोर जाओ, हमें सिलेंडर की जरूरत है, लाके दे सकते हो क्या गुसा मत कीजिए, सर मैंने तो बस ऐसे ही बूछ लिया रामू मन में सोचता है, देखने में दोनों सिलेंडर जैसे हैं, इतना भर भर के खाएंगे, तो तीन सिलेंडर क्या, जितने भी हो, कम पड़ेंगे जल्दी जाओ और अपना काम करो सर मैंने इतनी मेहनत की है, मुझे सोड रुपें दीजिए, और चार फ्लोर चड़के आया हूँ मैं क्यों दू भला, ये तुम्हारा काम है, तुम्ही ने तो कहा था, एड्रेस बताओ, सिलेंडर लेकर आऊँगा तुम्हारा कॉल रिकॉर्ड है मेरे पास, जाओ यहां से ठीक है, ठीक है सहाम, चलता हूँ तब से ठीक पंद्रह दिनों में राम लाल का सिलेंडर खत्म हो जाता है, और वो राम को फोन करता है सर सिलेंडर तो लेकर आऊँगा, आपका बर्थ फोर्थ फ्लोर पे है, सीड़ियां चड़ कर आना पड़ेगा तो दो सो रुपए ज़्यादा आलूँगा हाँ भाई, तुम्हें पैसे दे दूँगा, पहले जल्दी से सिलेंडर लेकर आओ राम सिलेंडर लेकर राम लाल के घर जाता है, और राम लाल से कहता है सर हम मेहनत मजदूरी करने वाले लोग हैं, हम लोगों को कम नजर से मत देखिए क्योंकि हम जैसे लोग ना हों, तो आप जैसे लोग किसी काम के नहीं इंसानों को इंसानों की तरह देखिये चलता हूँ ये कहकर रामलाल को सबक सिखा कर वो वहां से चला जाता है तो आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और यदि आप भी ऐसी ही और भी कहानिया सुनना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें शुक्रिया